कितना लैग है Fastrack की वॉच में, ऊपर ही नहीं बढ़ रही है। देखो टच रिस्पॉन्स कितना बेकार है, कितना वाही वाहियात है। तो ये <laughs> कहीं ना कहीं Fire-boltt बहुत आगे निकल जाती है टच रिस्पॉन्स में। सो, फ़िलहाल हमारे पास दो वॉचेस हैं और दोनों ही सेम प्राइस ब्रैकेट में अवेलेबल हैं। अभी अगर आप चेक करोगे तो I think ये Fire-boltt की जो आर्क वॉच है Curved display के साथ आती है, ये आपकी देखने को मिल रही है सत्रह सौ निन्यानवे में। और यही सेम आपकी जो ये Fastrack की Revolt F S one pro है, ये भी आपको सत्रह सौ निन्यानवे में ही देखने को मिल रही है, जो कि किलर डील है एक। ये मैंने खुद पैंतीस सौ में बाई की थी गाइस बहुत पहले, पिछले साल। अभी इसका प्राइस बहुत कम हो चुका है, ऑलमोस्ट हाफ। इसमें अगर बात करें मेटल का डायल मिलता है। चलिए बिल्ड क्वालिटी की बात कर लेते हैं। वैसे आप चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन कॉल कर दो, साथ में आप हमारे Techpoke चैनल को जहाँ पे हम लूट डील्स कूपन कोड शेयर करते रहते हैं उसको ज्वाइन कर लो। वहाँ पे हम बहुत ही कमाल कमाल की डील शेयर करते रहते हैं, तो ग्रैब करना मत भूलना, वहाँ पे उसको फॉलो कर लो। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी या आपको स्क्रीन पे फ्लैश दिख रहा होगा होता हुआ। अगर हम बात करें यहाँ पे बिल्ड क्वालिटी की, तो बिल्ड क्वालिटी यहाँ पे सबसे पहले अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे बिल्ड क्वालिटी इसकी बेटर है, Fire-boltt की आर्क की फार बेटर है इससे। अब आर्क यहाँ पे देखने में आपको बीट एक्सपी की कर्व लग सकती है डेफिनेटली यहाँ पे, I know, but जो है वो आपके सामने है। वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और यहाँ पे आपको वायर्ड चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है। पॉलीकार्बन बिल्ड के साथ आती है Fastrack की वॉच, तो ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा, यहाँ पे पॉलीकार्बन बिल्ड मिलता है। उसी के साथ साथ अगर हम बात करें यहाँ पे स्पीकर माइक की, तो यहाँ पे स्पीकर का वेंट इधर की साइड और यहाँ पे आपका माइक का वेंट मिल जाता है, अगर आपको दिख रहा होगा तो देखो, है ना। और उसी के साथ साथ यहाँ पे क्राउन की वर्किंग आ रही है, पहले वर्किंग नहीं थी, जो इसमें एक टेक्सचर तो दिया गया बट वर्किंग नहीं थी मेरे वाले यूनिट में, और इसमें तो वर्किंग है बाय डिफ़ॉल्ट। यहाँ पे वॉच फेस को चेंज कर सकते हो, इससे आप 1.96 इंचेस की डिस्प्ले मिलती है, इसमें भी आपको 1.96 इंचेस की डिस्प्ले मिलती है और सिमेट्रिकल टाइप की मिलती है दोनों में ही। यहाँ पे ऐसा नहीं है कि बड़ी छोटी है, तो सिमेट्रिकल टाइप की मिलती है। और यहाँ पे मैं स्लाइटली कहूँगा यहाँ पे डिस्प्ले क्वालिटी मेरे को यहाँ पे ये इसकी ज़्यादा बेटर लगी है, बट Fire-boltt की भी नो डाउट टॉप की डिस्प्ले क्वालिटी यहाँ पे मैं बढ़ा के दिखाता हूँ ब्राइटनेस। यहाँ पे देखो डीपर ब्लैक पंच कलर देखने को मिलता है, प्रॉपर ये एमोलेड पैनल ही है दोनों में ही, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। और यहाँ पे अगर हम बात करें ये स्ट्रैप की क्वालिटी मेरे को काफ़ी ज़बरदस्त लगी। ये जो Fire-boltt का स्ट्रैप है ये वाला ये लेदर वाला, ये भी आपको सेम सत्रह सौ निन्यानवे मिल रहा है। और यहाँ पे इसकी तो क्या कहना है, ये सिलिकॉन स्ट्रैप है, काफ़ी कमाल का है इसका भी। Twenty two M strap size after market custom में आप लगा सकते हो। कुछ लोग पूछ रहे थे मेरे से कि इसमें कितना है, इस वाले में ट्वेंटी है कि ट्वेंटी टू एम एम है, मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे आ, हाँ ट्वेंटी एम एम ही है, एग्जैक्टली ट्वेंटी एम एम है आर्क का जो स्ट्रैप साइज़ है, तो ये है। और आगे बात करते हैं यहाँ पे सारी चीज़ों की। यहाँ पे two point five D curve glass है, even three D curve glass आप कह सकते हो, कर्व बॉडी मिलती है दोनों में ही। किसका कर्व ही ज़्यादा है आप खुद पता लगाओ, बताना मेरे को कमेंट सेक्शन में। मेरे को तो इसका ज़्यादा कर्वी लग रहा है इससे, बट इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी कमाल की मिलती है। गाइस यहाँ पे आपको मेन्यू स्टाइल भी काफ़ी मिल जाते हैं, इधर से आप चेंज भी कर सकते हो डबल टैप करके, ये देखो, और यहाँ पे आपको एक ही मेन्यू स्टाइल मिलता है जो आपको यहाँ से देखने को मिलता है, और एक ग्रिड वाला मिल जाता है, दैट्स इट. तो दो ही मिलते हैं देखने के लिए। यहाँ पे राइट साइड में स्वाइप करते हैं, स्लो कौन सी आपको पता चल गया होगा, ये काफ़ी स्लो है और ये काफ़ी फास्ट है। इधर की साइड से आपको मेन्यू खुल जाता है यहाँ पे, इसमें आपको स्प्लिट स्क्रीन मिल जाती है। और ये आपका जाना माना है सही यूआई मिलता है आपको, जो आपने कर्व में ऑलरेडी देख लिया है बीट एक्सपी की वॉच में। ऊपर की साइड से टॉगल मेन्यू यहाँ पे, इसमें आपका नीचे की साइड से आपका टॉगल मेन्यू मिलता है, ठीक है। और यहाँ पे कैलेंडर भी देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। इसमें आपको कैलेंडर नहीं मिलता। उसके साथ साथ यहाँ पे कैलकुलेटर का ऑप्शन भी एक्स्ट्रा मिल जाता है, इसमें आपको कैलकुलेटर भी नहीं मिलता। तो इसमें बहुत सारी चीज़ें एक्स्ट्रा मिलती है जो कि इसमें नहीं मिलती, ये कहीं ना कहीं आपको ध्यान में रखना है। और सेटिंग पे चलते हैं यहाँ पे, सेटिंग में अगर हम बात करें, यहाँ पे सेटिंग में बहुत सारी चीज़ मिल जाती हैं। जैसे कि सबसे पहले यहाँ पे वॉच फेसेस आप चेंज कर सकते हो। वॉच फेस किसमें ज़्यादा मिलते हैं, इसमें ज़्यादा मिलते हैं, इसमें कम मिलते हैं थोड़े से। और स्क्रीन टाइम यहाँ पे आप सेट कर सकते हो, तीस सेकंड तक का मैक्सिमम मिल जाता है। और मेन्यू स्टाइल यहाँ पे टू इंटू मिल जाती हैं। और वाइब्रेशन इंटेंसिटी आप बढ़ा घटा सकते हो इसमें, इसमें भी आप वाइब्रेशन इंटेंसिटी बढ़ा घटा सकते हो, बट इसमें रेस टू एक ऑलवेज ऑन डिस्प्ले एक साथ काम नहीं करता, बट Fastrack की वॉच में करता है, ये इसका प्लस पॉइंट है। और यहाँ पे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन दोनों में ही देखने को मिल जाता है। अब ऑलवेज ऑन डिस्प्ले किसकी ब्राइट है वो हम चेक कर लेते हैं एक बार। यहाँ पे ए ओ डी क्लॉक दो ही मिलते हैं दोनों में ही, यहाँ पे आपका अलग नहीं मिलता, एनालॉग एंड डिजिटल ही मिलता है। ऑन ऑफ करना पड़ेगा ये सीरा, हाँ डिजिटल ही हमने ऑन कर रखा है इसमें भी। तो ये देखो Fastrack का काफ़ी ज़्यादा ब्राइट है इससे। और यहाँ पे Fastrack का रेस टू एक ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के साथ काम करता है। I guess मैंने यहाँ पे कुछ वो कर रखा है, करता है इसका इसका always on display raise to wake एक साथ काम करता है। Fastrack का करता है, आई थिंक मेरे में काम नहीं करा, वैसे करता है। उसी के साथ साथ आगे चेक करें यहाँ पे तो दोनों में ही आपको इसमें एक प्लस पॉइंट है, रिंग वाइब्रेशन म्यूट का ऑप्शन प्रॉपर मिल जाता है जो कि इसमें नहीं मिलता। अब इसका टच रिस्पॉन्स बहुत बेकार है, मतलब Fastrack की वॉच का टच रिस्पॉन्स कह सकता हूँ सौ में से मतलब दस में से अगर आप यूज़ करोगे तो पाँच ही बार चलेगा, पाँच बार चलेगा ही नहीं। इसका टच रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा है Fireboltt की वॉच का, तो ये भी है, मैं आपको दिखाया था एक बार, आप खुद ही देख लो अपनी आंखों से। यहाँ पे ये गए मेन्यू पे, अब देखना कितना लैग है Fastrack की वॉच में, ऊपर ही नहीं बढ़ रही है। देखो टच रिस्पॉन्स कितना बेकार है, कितना वाही वाहियात है। तो ये कहीं ना कहीं Fireboltt बहुत आगे निकल जाती है टच रिस्पॉन्स में, है ना। अब मेन मेन चीज़ें दिखाता हूँ अंदर से आपको दोनों ही वॉचेज़ में। कहाँ गया यार इसमें तो सच में दिमाग ख़राब हो गया है। Fastrack की वॉच में देखो क्या हो रहा है, ऊपर भी करते नहीं बन रहा है। ये रहा मल्टी स्पोर्ट, तो यहाँ पे स्पोर्ट्स मोड चेक कर लेते हैं, वॉकिंग करते हैं, फिफ्टी स्टेप चल के देखते हैं यहाँ पे एक्यूरेसी दोनों में से बेटर किसमें मिलती है, है ना। स्टार्ट करते हैं। तो दोनों में मैंने फिफ्टी स्टेप चल रही है यहाँ पे, और यहाँ पे दिखा रहा है फिफ्टी फाइव और इसमें आपको दिखा रहा है फोर्टी सिक्स। तो एक्यूरेसी आपको Fastrack में स्लाइटली बेटर मिलती है इससे। I know यहाँ पे पाँच स्टेप्स ज़्यादा कम है, बट ये कि Fastrack slightly better perform करती है Fireboltt से। आगे बात करते हैं यहाँ पे मेन मेन चीज़ों की बात कर लेते हैं। यहाँ पे आपका मल्टी स्पोर्ट्स में एक बार स्लीप मॉनिटर है, हार्ट रेट मॉनिटर चेक कर लेते हैं दोनों में ही। यहाँ पे ग्रीन एक्सटेंशन चल रहा है, यहाँ पे भी ग्रीन एक्शन का सेंसर चल रहा है। उसके बाद यहाँ पे एस पी टू में बात करें तो ये देखो ऊपर नीचे भाग रहा है ये। इसमें एस पी टू चेक करते हैं, मेजर पे करते हैं, रेड एक्शन का सेंसर दोनों में ही चल रहा है, तो ये भी अच्छी बात है, दोनों में ही डेडिकेटेड सेंसर देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद इसमें चार गेम मिलते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है, रेसिंग गेम मिल जाता है। इसमें जो गेम मिलता है आपको, जो Fireboltt की वॉच में मिलता है, वो एक ही मिलता है, ये वाला टाइप का, तो ये इसमें काफ़ी अच्छा है और इसमें ये रेसिंग वाला काफ़ी अच्छा है। तो इस तरीके से आप गेम्स भी खेल सकते हो दोनों ही वॉचेज़ में। आप मेरे को बताना आपको गेमिंग में कौन सा मतलब ये वाला पसंद है, कार वाला पसंद है, ये वाला पसंद है, मेरे को ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना। बैक करते हैं इसको, एग्जिट। और आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे म्यूज़िक कंट्रोल है, कैमरा शटर है, ब्रीथ रिलैक्स है, दैट्स इट. यहाँ पे ज़्यादा कुछ है नहीं और फ्लैश लाइट है ये। उसके बाद यहाँ पे कैलेंडर मिल जाता है, इसमें मैं एक्स्ट्रा चीज़ बताता हूँ। कैलेंडर मिल जाता है आपको, कैलकुलेटर मिल जाता है, सेकंड थिंग। थर्ड थिंग इसमें एसओएस का ऑप्शन मिलता है, फोर्थ इसमें वर्ल्ड क्लॉक का ऑप्शन मिल जाता है, फिफ्थ इसमें स्टॉक मार्केट का ऑप्शन मिल जाता है, सिक्स इसमें क्यूआर कोड स्टोर करने का ऑप्शन, मतलब छः चीज़ इसमें काफ़ी एक्स्ट्रा दी गई हैं। और यहाँ पे मैं ब्राइटनेस आपको सिखाता हूँ किसकी बेटर है। देखो दोनों में ही ये ऑन कैमरा ही यहाँ पे लाइनिंग ऐसी कुछ आ रही है, बट रियल में आपका कुछ नहीं दिखेगा इसमें, रियल में ठीक है। अब यहाँ पे सिमेट्रिकल टाइप की बेजल आपको स्लाइटली इसमें देखने को मिलेगी। इसमें आपको देखो, इसमें भी स्लाइटली, इसमें भी सिमेट्रिकल ही टाइप की लग रही है, इसमें भी कोई चेंज नहीं है। तो गाइज़ यहाँ पे दोनों ही वॉचेज़, अब मैं यहाँ पे हाँ लाउडनेस भी सुनानी थी ना आपको, मैं तो भूल ही गया था, कॉल क्वालिटी चेक करानी थी जल्दबाजी में, तो कॉल क्वालिटी चेक कराता हूँ।
Welcome to Jio.
काफ़ी लाउड है गाइज़, मतलब कह सकता हूँ वॉचेज़ में ना सबसे ज़्यादा लाउड इसकी है।
Jio लाया है नए अनलिमिटेड प्लान।
और एक Fireboltt की वॉच आई थी स्फीयर, बहुत ज़्यादा लाउड थी वो।
नए प्लान की जानकारी के लिए माई जियो ऐप खोलें या जियो डॉट।
कॉल ट्रांसफ़र का ऑप्शन भी है, इसमें हम बात करते हैं एक बार कैसी लाउडनेस मिलती है इसमें आपको, काफ़ी कम दिखा रहा है,
जियो लाया है नए अनलिमिटेड प्लान। नए प्लान्स की जानकारी के लिए माई जियो ऐप खोलें या जियो डॉट कॉम पर जाएं।
इसमें भी ठीक है, बट इसकी लाउडनेस का कोई जवाब नहीं है।
कृपया ध्यान।
देखो गाइस कंक्लूजन पे आते हैं, ये लाइट वेट है और Fireboltt की थोड़ी सी हैवी भी है, बट मैं कह सकता हूँ ज़्यादा Premium Fireboltt की ही लगती है। अगर आपको Premium वॉच चाहिए तो Fireboltt के लिए आप जा सकते हैं, बट अगर आपको लाइट वेट वॉच चाहिए और एक्यूरेसी स्लाइटली बेटर चाहिए तो डेफिनेटली आप Fastrack की वॉच के लिए जा सकते हैं। तो गाइस यहाँ पे विनर कौन सी है, तो विनर यहाँ पे Fireboltt की वॉच है। यहाँ पे मैं कहूँगा बिल्ड क्वालिटी बेटर है कहीं ना कहीं, और लैग नहीं है Fireboltt की वॉच में, जो कि Fastrack की वॉच इरिटेट कर देती है। इसमें इतना लैग है कुछ कहने को नहीं। थर्टी हर्ट्ज़ का भी है, सिक्सटी हर्ट्ज़ का भी होता है ना, बहुत बेस्ट हो जाती वॉच। बट अगेन गाइज जो है वो है आपके सामने। तो यहाँ पे विनर है Fireboltt की आर्क। अगर आपका क्वेरी इन दोनों वॉचेस से रिलेटेड कुछ भी रहता है तो ज़रूर आप मेरे से कमेंट सेक्शन पूछ सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब करे बिना कहीं नहीं जाना, आपको बेल आइकन को भी ऑल कर देना है। मिलते हैं आप सभी से अगली वीडियो में, टिल then bye bye.